दोस्तों मदुमक्खी, दुनिया के सबसे खतरनाक कीडों में से एक है, लेकिन ये जितने खतरनाक होते हैं, उतने ही महनती भी होते हैं, खतरनाक इसलिए कि इनके पास नुकीले डंग होते हैं, और अगर इसने अपना डंग किसी इनसान को मारा, तो उसे भायानक दर्द होता और मेहनती इसलिए कि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ये मधुमक्यां मीठा और स्वादिष्ट शहद बनाने के लिए जानी जाती है जिसके लिए ये काफी मेहनत करती है ये मधुमक्यां विभिन प्रकार के फूलों का रस पीकर एक स्वादिष्ट शहद का निर्मान करती है आ एक बग 20,000 से 50,000 मदुमक्यां रहती है जिसमें 500 से 600 नर मदुमक्य होते हैं और इस छते में सिर्फ एक ही रानी होती है जो इनसे आकार और ताकत में बड़ी होती है और इसलिए ये इन सब मदुमक्यों पर राज करती है जी हाँ दोस्तों इस छते में नर और रानी मदुमक् का जन्म कैसे होता है अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने बहुत से जानवरों के जीवन चक्र की वीडियो बनाई हुई है जिस पर आप सभी का बहुत प्यार मिला और आज हम आपके लिए एक और जीवन चक्र के साथ यह वीडियो लेकर आए हैं हमें उमीद है कि आप इस वीडियो को भी वैसा ही प्यार देंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों प्रक्रिया में सबसे पहले नर और रानी मधुमक्की का मिलन होता है जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन कुछ मिंटो का होता है तो जैसे इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही रानी अंडे देने की अवस्ता में आ जाती है दोस्तों आपको जानकर हरानी होगी कि रानी मधुमक्की एक बार में लगबग 2000 से 3000 अंडे देने में सक्षम होती है जी हां दोस्तों ये मदुमक्खी छत्ते के एक खंड में एक अंडे देती है जिसके बाद इन अंडों की देखभाल वरकस मदुमक्खियां करती है लेकिन दोस्तों इन अंडों की भी एक अजब कहानी होती है जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाओगे वो ऐसे कि ये मदुमक्खी दो तरह के अंडे देती है एक fertilize और दूसरा unfertilize अगर fertilize अंडे की बात करें तो इस अंडे से रानी मदुमक्खी और मादा वकस मदुमक्खी का जन्म होता है अगर बात करें रानी मदुमक्खी की तो इसे रानी मधुमकी इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये रिप्रेड्यूस करने में सक्षम होती है यानि ये अंडे देने में सक्षम होती है जिससे दूसरे मधुमकीयों का जन्म होता है और अगर बात करें मादा वकस मधुमकीयों की तो इन्हें वर्कस मदुमक्की इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनमें रिप्रेड्यूस करने की शम्ता नहीं होती यानी ये अंडे नहीं दे सकते और अगर बात करें अनफर्टिलाइज एक की तो इस अंडे से नर मदुमक्की का जन्म होता है जिसे drone भी कहा जाता है तो जैसे इनके अंडे तीन दिनों के हो जाते हैं उसके बाद ये लारवा में बदल जाते हैं और जैसे ही ये लारवा में बदल जाते हैं उसके बाद ये वरकस मदुमक्यां इन्हें special jelly खिलानी शुरू करती है जिसे इनका विकास तेजी से बढ़ने लगता है ये special jelly बिल्कुल उसी तरह से तयार की जाती है जिस तरह ये शेहद बनाती है बस इनमें कुछ फूलों का फर्क होता है तो लगबग तीन दिनों तक ये सबी लारवा को special jelly खिलाती है जिसके बाद इन्हें पता चल जाता है कि इनमें रानी मदुमक्की, वर्कस मदुमक्की और नर्मदुमक्की कौन बनेगी तो जैसे ही इन्हें इस चीज का पता चल जाता है उसके बाद ये सिर्फ रानी मदुमक्की बनने वाले लारवा को ही special jelly खिलाती है जिससे उसका विकास तेजी से हो सके और मादा वरकस मदुमक्खी और नर मदुमक्खी को ये अपना शेहदी खिलाती है जी हाँ दोस्तों लेकिन ये ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि इनके छत्ते पर सिर्फ रानी मदुमक्खी का ही राज होता है और वो आगे जाकर रिप्रोड्यूस करके परिवार की संख्या को आगे बढ़ा सकती है और इसलिए रानी मदुमक्खी वाले लारवा को विशेश पौश्टिक भोजन खिलाकर ताकतवर बनाया जाता है तो जैसे इन लारवा को 6 दिन पूरे हो जाते हैं उसके बाद इन खंडों को मौम की परत से बंद कर दिया जाता है जिसके बाद लारवा अंदर से प्यूपा बनाना शुरू करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं और लगबक 16 दिनों बाद रानी मदुमक्खी मौम की परत को तोड़ कर बहार आती है जैसा कि आप देख सकते हैं और इस तरह रानी मदुमक्खी का जन्म होता है और लगबक 22 दिनों बाद वकस मदुमक्खी का जन्म होता है और 24 दिनों बाद नर मदुमक्खी का भी जन्म हो जाता है जिसके बाद ये कुछी दिनों में मिलन के लिए तैयार हो जाते हैं और फिर से मिलन कर ये अपने जीवन चक्र की प्रक्रिया को शुरू करते हैं और अगर बात करें के जीवन काल की तो वकस मदुमक्खी का जीवन काल 6 हफ़तों का होता है जिसमें ये अंडों की देखभाल, छटे का निर्मान, शेहत का निर्मान और छटे की सुरक्षा जैसे कारियों को अंजाम देती हैं और अगर बात करें नर्मदुमक्खी की तो उसका जीवन काल 20 हफ़तों का होता है जिसमें इसका सिर्फ एक और मुख्य काम होता है और वो है रानी मदुमक्खी से मिलन करना जिसके बाद नर्मदुमक्खी की मौत हो जाती है क्योंकि मिलन के दौरान ये नर अपना सारा स्पंप रानी के शरीर में ट्रांसफर कर देता है जिसके कारण उसके शरीर की सारी शक्ति खत्म हो जाती है जिसके कारण उसकी मौत हो जाती है और अगर बात करे रानी मधुमक्खी की तो इसका जीवन काल लगभग पांच वर्षों का होता है जिसमें ये अपनी पूरी जिंदगी छटे पर राज करती है और नर से मिलन कर अपने परिवार की संख्या को बढ़ाती जाती है और इस तरह छटे में रहने वाली सभी मदुमक्खियां एक राणी मदुमक्खि की ही संतान होती है अब आप लोगों में बहुत से लोग ये भी सोच रहे होंगे कि एक छटे में तो सिर्फ एक ही राणी होती है लेकिन जब वो अंडे देती है तो उसमें कुछ राणी मदुमक्खियां भी पैदा होती है तो फिर उनका क्या होता है तो आपको बता दूँ कि जैसे ही चटों में दूसरी रानियों का जन्म हो जाता है उसके बाद वो रानियां एक-एक करके चटे को छोड़कर चली जाती है और उसके साथ कुछ वरकस और नरमदुमक्यां भी चली जाती है जिसके बाद वो सभी कहीं दूर अलग अपना च्छता बनाकर अपना परिवार आगे बढ़ाते हैं तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आरही वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में दिये गया लिंक को चेक कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, बाई